हेलो दोस्तों, मैं सुप्रिया आप लोगों को SUPRIYA EDUCATIONHUB YouTube channel पे स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो लेक्चर में क्या होने वाला है, हम लोग अभी 65 से लेके 100 तक Maths subsidiary के मॉडल पेपर का पूरा सोल्यूशन देखने वाले हैं। देखिए मैं आप लोगों को 61 क्वेश्चन दिखा देती हूँ। देखिए 61 में आप लोगों को फोकस पूछा गया था और 62 में पूछा गया था ये क्या होगा आप लोगों का, और 63 में सेंटर पूछा गया हुआ था, या फिर अभी बता ही देती हूँ। देखिए क्या है आप लोगों का 61 में the coordinates of the focus of this, तो आप लोगों को इसका फोकस पूछा जा रहा है ना, तो आप लोगों को इसमें क्या करना होगा, आप लोगों को पहले इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज करना होगा और फिर पता करना होगा आप लोगों का फोकस क्या है। देखिए मैं 61, 62 और सिक्स, मतलब 61 से लेकर 65 तक comment सेक्शन में आप लोगों का आंसर मेंशन कर दूंगी। 62 देख लीजिए आप लोग एक बार। 62 में देखिए आप लोगों को पता होगा हम लोग इलिप्स हाइपरबोला कैसे चेक करते हैं, तो हम लोग H square equal to A B करके चेक करते हैं। तो अगर आप लोग इसका निकालिएगा H square equal to A B, तो आप लोगों का एच स्क्वायर यहाँ से क्या आ जाएगा, एच हो जाएगा फाइव बाई टू, मतलब एच स्क्वायर हो जाएगा twenty five by four equal to thirty six. तो ये आप लोगों का पच्चीस बटे मतलब लेस देन आएगा, तो मतलब ये आप लोगों का इलिप्स है। तो 62 का आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। 63 आप लोगों से पूछा जा रहा था सेंटर। ओके, तो आप लोगों का सेंटर क्या होता है, आप लोगों का सेंटर हो जाएगा, देखिए अभी हम लोग 65 से सॉल्व करते हैं। 65 में आप लोगों को if the focus does not lie upon the directrix then the conic is circle when, तो आप लोगों का सर्किल कब होता है, सर्किल होता है आप लोगों का जब एल इक्वल टू जीरो होता है तब। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the conic this is an ellipse if. तो देखिए आप लोगों का ये जो कोनिक है ना, तो ये इलिप्स कब होता है, तो इलिप्स होता है जब आप लोगों का H square less than A B होता है। मैं आप लोगों को तीनों के तीनों कंडीशन बताई थी, ये पैराबोला के लिए, ये इलिप्स के लिए, ये हाइपरबोला के लिए। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, दी कोनिक दिस रिप्रेजेंट्स। तो आप लोगों का ये कोनिक जो है वो क्या रिप्रेजेंट करता है, तो आप लोग कैसे देखते हैं कोनिक क्या रिप्रेजेंट करेगा, तो आप लोग देखते हैं H square equal to A B निकाल के। तो एच स्क्वायर निकालिएगा तो एच यहाँ पे आएगा one, one equal to twenty four. Okay, तो ये आप लोगों का वन इज लेस देन है, तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इलिप्स। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। ऐसे देखिए मैं आप लोग को एक बात बताना चाहती हूँ, ये, ये स्ट्रेट लाइन कब होता है, अगर आप लोग डेल्टा निकालते हैं और डेल्टा आप लोग को जीरो आ जाता है। डेल्टा कैसे निकालते हैं, डेल्टा यहाँ पे ए बी सी लिखेंगे, यहाँ पे एच जी एफ लिखेंगे और यहाँ पे भी एच जी एफ लिखेंगे। ओके, और आप, आप लोग इस डिटर्मिनेंट को सॉल्व कीजिएगा, अगर जीरो आता है तो ये, वो आप लोग का स्ट्रेट लाइन हो जाता है। ओके, चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। देखिए 68 है आप लोग का, the equation this represents a circle. देखिए क्वेश्चन क्लियर नहीं दिख रहा होगा, मुझे भी पता है, बट मुझे जो क्वेश्चन भेजा गया था वो क्लियर था ही नहीं और मैं उसका पीडीएफ बनाई हूँ। पीडीएफ में मैं पूरा चेंज नहीं की हूँ व्हाइट कलर में, क्योंकि चेंज करती थी तो और गंदा आ जाता था। ओके, क्लियर कुछ नहीं दिख रहा था इस वजह से। तो देखिए आप लोगों का एक जनरल इक्वेशन है A X square plus two H X Y जो भी आप लोगों का जो इक्वेशन होता है जनरल इक्वेशन, वो इक्वेशन दिया हुआ है और पूछ रहा है ये सर्किल कब रिप्रेजेंट करता है, तो सर्किल रिप्रेजेंट करता है जब ए और बी दोनों बराबर हो और एच का वैल्यू जीरो हो। मतलब आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी जो दिया हुआ है ना वो बिल्कुल करेक्ट है। सर्किल कब रिप्रेजेंट करता है, सर्किल रिप्रेजेंट करता है जब एच इक्वल टू जीरो हो और ए और बी दोनों आपस में बराबर हो। तो आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, तो 68 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। 69 क्या है, देखिए 69 में लेंथ, देखिए 69 में आप लोगों से इसेंट्रिसिटी सिटी पूछा जा रहा है, आप लोगों से इसेंट्रिसिटी पूछा जा रहा है और आप लोगों से सेमी एक्सिस दिया हुआ है, मतलब ए और बी का वैल्यू दिया हुआ है। तो ए का वैल्यू आप लोगों को 5 दिया हुआ है और बी का वैल्यू आप लोगों को 3 दिया हुआ है। इसेंट्रिसिटी एक फार्मूला में बताई थी, बोली थी ये फार्मूला जब तक याद नहीं रहेगा तब तक आप लोग एलिप्स का क्वेश्चन नहीं बना पाइएगा। तो देखिए यही फार्मूला यूज करना है, बी ए स्क्वायर क्या हो जाएगा 25 हो जाएगा और ए स्क्वायर क्या हो जाएगा 9 हो जाएगा, 1 minus E square, 1 minus E square पच्चीस बट्टे nine equal to one minus E square. तो ई स्क्वायर आप लोग इधर लाइएगा तो one minus twenty five by nine. I think मैं कुछ उल्टा लिख दी हूँ, ओके। तो जो भी लिख दी हूँ देखिए आप लोग इसका सॉल्व कीजिएगा ना तो आप लोग का इसका करेक्ट आंसर आएगा। मैं सॉल्व की थी तो मुझे आया था 69 का फोर बाई फाइव आया था, ओके। एक बार और सॉल्व कर लेते हैं, ओके, कहीं गलती सॉल्व किए होंगे। तो देखिए if the length of the semi axis of the ellipse are, तो आप लोगों को एक वैल्यू दिया हुआ है ए, उम, 3 दिया हुआ है और एक 5 दिया हुआ है, और आप लोगों का ये रिलेशन क्या होता है B square equal to A square one minus E square, okay, यही रिलेशन होता है आप लोगों का। तो आप लोग ए, ए बड़ा जब लेते हैं ना, ए, ए का वैल्यू आप लोगों को बड़ा लेना होगा, तो यहाँ पे आप लोगों का 25 आएगा और यहाँ पे आप लोगों का 9 आएगा, ओके। तो आप लोग क्या कीजिएगा nine by twenty five equal to आप लोगों का आ जाएगा वन माइनस ई स्क्वायर। तो ई स्क्वायर क्या हो जाएगा one minus nine by twenty five, मतलब पच्चीस में से नौ गया तो सोलह, मतलब चार बटे पाँच। हाँ, ऑप्शन नंबर ए जो दिया हुआ है ना 69 का बिल्कुल करेक्ट है। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आप लोगों का। 70 नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है, the general equation of the second degree this represents a conic with centre at origin when. तो आप लोगों का ओरिजिन पे सेंटर कब होगा, तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर होगा F equal to G equal to H equal to zero, okay. तो आप लोगों का एफ, सॉरी रुक जाइए मैं एक बार फिर से देख लेती हूँ। The general equation of the second degree this, तो आप लोगों का सेंटर ओरिजिन पे जब होता है तो आप लोगों का उसका इक्वेशन होता है A X square plus two H X Y plus B Y square, मतलब जी और एफ, और मतलब ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होना चाहिए क्वेश्चन नंबर 70 का। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। 71 में एक कोनिक दिया हुआ है और ये पूछा जा, पूछा जा रहा है ये कोनिक आप लोगों का क्या है। तो आप लोगों को क्या करना होता है, अगर आप लोग एच स्क्वायर करते हैं वो ए बी के बराबर आता है तो आप लोग का पैराबोला होता है, लेकिन आप लोग एच स्क्वायर कीजिएगा तो आप लोग का ए बी के बराबर नहीं आएगा, आप लोग का कम आएगा, तो आप लोग का इलिप्स जो आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 71 का ऑप्शन नंबर ए जो है ना।
देखिए जो मैं पिछला वीडियो डाली थी तो फर्स्ट वीडियो 32 आदमी देखे हैं और सेकेंड 30 आदमी देखे हैं, तो आप लोग ज़्यादा वीडियो को शेयर नहीं कर रहे थे इसलिए मैं आगे का वीडियो नहीं डाल रही थी। ओके, तो आप लोग शेयर कीजिए मैक्सिमम। 72 नंबर क्वेश्चन क्या है आप लोग का, the equation of the tangent this on the conic this. तो आप लोगों से टेंजेंट का इक्वेशन पूछा जा रहा है, तो आप लोगों को क्या करना होता है, आप लोग इससे स्लोप निकाल लीजिएगा और पॉइंट दिया हुआ है तो स्लोप पॉइंट फॉर्म से आप लोग इक्वेशन ऑफ टेंजेंट आराम से लिख सकते हैं। इसका स्लोप कैसे निकालिएगा, इसको डिफ्रेंशिएट करके, तो आप लोगों का इसका correct answer option number D जो है ना वो करेक्ट आएगा बिल्कुल। ओके, चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। अभी सॉल्व करने में टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, जिनका सेशन 2020 से 2023 है और वो क्वेश्चन देखना चाहते हैं कैसा क्वेश्चन है, तो आप लोग बस क्वेश्चन में क्वेश्चन देख लीजिए। ओके, और सॉल्व कर खुद से कर लीजिएगा, क्योंकि अभी जिनका एग्जाम हुआ है ना वो आंसर मिलाना चाहते हैं। The locus of the middle point of a system of parallel chord of a conic is called a chord. तो 73 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। 74 क्या है, the equation of tangent this of the conic this. तो आप लोगों का इस क्वेश्चन का correct answer option number D आएगा। आप लोगों को करना कुछ नहीं, यहाँ देखिए पॉइंट दिया हुआ है और इसका स्लोप अगर निकालते हैं तो आप लोग इसको D Y by D x कीजिएगा तो two plus two into y one आएगा इक्वल टू जीरो। तो वाई वन का वैल्यू आप लोग का माइनस वन आ गया, स्लोप पता है तो आप लोग को m equal to y minus y one अपन एक्स माइनस एक्स वन करना है। वाई वन एक्स वन दिया हुआ है वन वन और एम दिया हुआ है आप लोग का माइनस वन, तो आप लोग इक्वेशन बना लीजिएगा। तो आप लोगों का क्वेश्चन नंबर कितना है आप लोगों का, ये क्वेश्चन नंबर 74 का ऑप्शन नंबर डी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट आ जाएगा। कुछ विशेष करना नहीं था। देखिए आप लोग का जो जिसको पहले गलती हुआ था शुरू के कुछ क्वेश्चन, तो हो सकता है कि उन लोगों का गलती हुआ होगा क्योंकि वो रियल एनालिसिस पढ़े नहीं थे इस वजह से। ओके, लेकिन अभी अब सभी के सभी क्वेश्चन सही हो रहा होगा क्योंकि अब क्वेश्चन बहुत ही आसान है। चलिए देखिए 74 तक तो देख चुके हैं, अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर 75 क्या है। देखिए 75 नंबर क्वेश्चन क्या है आप लोगों का, the number of normal that can be drawn from a point of a parabola are. तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर होगा 3। ओके, 75 का ऑप्शन नंबर ए जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर देखिए जो मुझे कंफर्म नहीं है वो मैं आप लोगों को बता ही नहीं रही हूँ, छोड़ दे रही हूँ। 76 क्या है, tangent from the focus to a conic satisfy the condition for. आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सर्किल। 76 का आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल करेक्ट है। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, for the rectangular hyperbola eccentricities. तो ये तो सभी को पता होगा आसानी से, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा रूट टू। चलिए देखिए नेक्स्ट क्या है। चलिए 77 तक तो हम लोग कर चुके हैं ना। 78 क्या आप लोगों का, which of the following curve has an asymptote. तो देखिए आप लोगों का सर्किल के सॉरी इलिप्स के पास भी एसिम्प्टोट होता है और हाइपरबोला के पास भी होता है, तो आई थिंक इसका कौन सा करेक्ट होगा नहीं पता, लेकिन ये दोनों के पास होता है। ओके, तो आप लोग का देखिए 79 क्या है, the locus of the point of intersection of two tangent to the parabola which cut one another at a constant angle is an तो ये आप लोगों का क्या हो जाएगा, आप लोगों का पैराबोला हो जाएगा। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, आप लोगों से सेंटर पूछा जा रहा है इस कोनिक का, तो इस कोनिक का आप लोगों का सेंटर क्या हो जाएगा, जीरो कॉमा जीरो। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, 81, the distance of the point A B C from X axis is, तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, देखिए एक्स एक्सिस से डिस्टेंस पूछा जा रहा है तो वाई इसको इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर, मतलब ऑप्शन नंबर डी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट दिया हुआ है। चलिए देखिए 81 तक देख चुके हैं, अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर 82 से। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर 82 के आप लोग का, if R theta five be the spherical polar coordinates 3 4 2 then R is equal to, तो आप लोगों का आर का वैल्यू क्या हो जाएगा, रूट अंडर रूट अंडर 3 का स्क्वायर 4 का स्क्वायर और 2 का स्क्वायर, सोलह नौ पच्चीस चार उनतीस, मतलब ऑप्शन नंबर बी जो है ना 82 का बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the equation of this represent, तो आप लोग का ये इक्वेशन जो है वो क्या रिप्रेजेंट करता है, तो आप लोग का ये एक सरफेस को रिप्रेजेंट करता है। ओके, चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ऐसे 83 का आई थिंक कर्व भी, कर्व भी हो सकता है। ओके, 83 में ये दोनों में से कोई हो जाएगा। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन 84 बहुत ही ईजी है, कुछ नहीं करना है आप लोगों को, इसमें डिस्टेंस फॉर्मूला का डिस्टेंस पूछ रहा है, तो आप लोग कीजिए कीजिए माइनस वन माइनस टू का होल स्क्वायर और 3 में से 3 गया तो 0 का स्क्वायर और प्लस माइनस थ्री और माइनस वन मतलब 4, मतलब यहाँ पे आ जाएगा 16, मतलब सोलह पच्चीस मतलब 5 आंसर आ जाएगा। 84 का ऑप्शन नंबर बी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए 84 तक तो देख चुके हैं, अब हम लोग देखेंगे 84 तक हो गया, अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर 85। देखिए क्वेश्चन नंबर 85 के आप लोग का the three mutually perpendicular plane divides the space into, तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, three mutually perpendicular plane divides into 8 parts. तो 85 का ऑप्शन नंबर डी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट दिया हुआ है। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आप लोगों का, 85 तक तो हो चुका है। देखिए 86 नंबर क्वेश्चन क्या है, the angle between two diagonal of a cube is, तो आप लोग में शायद ये मॉडल पेपर में था, क्योंकि मुझे जहाँ तक याद है मैं आप लोग को ये क्वेश्चन बताई थी, angle between two diagonal is cos inverse one by three. तो 86 का ऑप्शन नंबर सी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आप लोगों का, 87 है, if alpha beta gamma are the angle which a line makes with the axis then sine square alpha plus sine square beta plus sine square gamma, तो आप लोगों का क्या हो जाएगा, तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर होगा 2। 87 का ऑप्शन नंबर बी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए देखिए नेक्स्ट क्या है, the angle between the line whose direction cosine are given by the equation L plus M plus N equal to 0 and L square plus M square minus N square equal to 0 is, तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर होगा पाई बाई थ्री। 88 का ऑप्शन नंबर ए जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, 80 ये सब कर चुके हैं हम लोग, कहाँ तक कर लिए थे हम लोग का 88 तक हो चुका है। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर 89। चलिए देखिए 89 नंबर क्वेश्चन क्या है आप लोग का, the direction cosine of the axis are, तो आप लोगों को एक्सिस का डायरेक्शन कोसाइन पूछा जा रहा है। ओके, तो डायरेक्शन कोसाइन क्या हो जाता है आप लोगों का, क्या डायरेक्शन कोसाइन ऑफ द कौन सा एक्सिस है वो भी क्लियर क्वेश्चन नहीं दिख रहा है। हाँ यहाँ तो वाई एक्सिस है। Okay, the direction cosine of Y axis का डायरेक्शन कोसाइन पूछा जा रहा है, तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा Zero one zero. Okay, eighty nine का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। The direction cosine of the Y axis are पूछा जा रहा है। ओके, चलिए देखिए नाइन्टी नंबर क्वेश्चन क्या है, L if L M N are the direction cosine of the straight line this, तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। देखिए ये जो पीडीएफ भेजते हैं ना, एक व-, वरुण वैभव है, उनका पीडीएफ जो आता है वो सभी के सभी क्वेश्चन क्लियर रहता है, लेकिन बाकी सभी भेजते हैं तो सीधा भेज देते हैं, थोड़ा सा फोटो क्लियर खींच के भेजा कीजिए ताकि नेक्स्ट सेशन के स्टूडेंट अगर वीडियो को देखेंगे तो क्वेश्चन अच्छे से क्लियर उनको दिख सके। और नाइन और पीडीएफ बना के भेजा कीजिए। नाइन्टी के आप लोगों का if L M N are the direction cosine this और लाइन दिस, तो आप लोगों का क्वेश्चन नंबर नाइन्टी का ऑप्शन नंबर डी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट है। ओके, नाइन्टी का आप लोगों का देखिए नाइन्टी में क्या पूछा जा रहा था, सुन लीजिए मेरी बातों को। आप लोगों से L square plus M square plus N square का वैल्यू पूछा जा रहा था और एल एम एन जो है वो डायरेक्शन कोसाइन दिया हुआ था, तो आप लोगों का इसका है ना वन होता है। ओके, तो नाइन्टी का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। नाइन्टी वन क्या है, the equation of the coordinate plane X Y is, तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, the equation of the coordinate plane, तो एक्स वाई प्लेन का है तो आप लोग का इसका equation of coordinate Z equal to zero हो जाएगा। तो नाइन्टी वन का ऑप्शन नंबर डी जो है ना वो करेक्ट हो जाएगा। नाइन्टी टू के आप लोग का the number of arbitrary constant in the general equation of the plane this, तो आप लोगों को इस प्लेन के इक्वेशन जो दिया हुआ है इसमें आर्बिट्री कांस्टेंट जो होता है ना, डी जो होता है ना, वो आप लोग का आर्बिट्री कांस्टेंट होता है। तो नाइन्टी टू का ऑप्शन नंबर ए जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। देखिए नाइन्टी थ्री आप लोग का क्या है, all normal to a plane और ऑलवेज, तो आप लोगों का जितना भी नॉर्मल होता है ना सभी के सभी परपेंडिकुलर होता है, तो नाइन्टी थ्री का आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। नाइन्टी फोर के आप लोग का इमेज ऑफ द पॉइंट, तो देखिए आप लोग का इसका इमेज पूछा जा रहा है, तो आप लोग को इसको इसका फॉर्मूला होता है X minus X one upon A और Y minus Y one upon B equal to Z minus Z one upon C equal to minus two times of A X one plus B Y one plus C Z one plus D divided by. देखिए आप लोगों के सामने ही सॉल्व कर लेते हैं, देखते हैं क्या आता है। X minus X one upon two है और इक्वल टू क्या आता है आप लोगों का इमेज है ना, तो इमेज है minus two times of A X one, मतलब कीजिएगा तो यहाँ पे आएगा two minus three plus four plus three और divided by four plus one plus one. तो आप लोग का ये, ये कट गया, टू फोर सिक्स आ गया, फोर एक फाइव वन सिक्स आ गया। ओके, तो आप लोग का ये सिक्स सिक्स कट गया, तो आप लोग को यहाँ से X minus one equal to क्या आया, माइनस फोर आ गया। तो आप लोगों को एक्स इक्वल टू क्या आ जाएगा, माइनस फोर प्लस वन, मतलब x equal to minus three आया। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर नाइन्टी फोर का। ओके, क्वेश्चन नंबर नाइन्टी फोर का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, आप लोग देख लीजिएगा एक बार।
चलिए देखिए 95 क्या है, the angle between the plane this and this. तो आप लोग को इसके बीच का एंगल पूछा जा रहा है, तो आप लोग इसका निकालिएगा तो क्या आएगा। चलिए देखिए हम लोग निकाल के देख ही लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 95 पे है ना, हाँ तो मैं निकाली थी तो इसका ऑप्शन नंबर ए जो है ना वो आया था। ओके, 95 का ऑप्शन नंबर ए ही करेक्ट आएगा। करना कुछ नहीं, आप लोग को दो प्लेन के बीच का इक्वेशन निकालना है, तो आप लोग को कॉस थीटा कीजिए और यहाँ पे आएगा one into two minus one plus one और डिवाइडेड बाई, ये से ये कट गया, यहाँ पे आया टू और इसका मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा रूट थ्री हो जाएगा और इसका मैग्नीट्यूड दो का स्क्वायर चार प्लस वन प्लस वन मतलब रूट सिक्स हो जाएगा। तो आप लोग को two upon root under eighteen होगा, मतलब तीन तिहाई नौ दूना अठारह, मतलब three root two upon two, इससे इसे काट दीजिएगा तो root two by three. Okay, तो ऑप्शन नंबर ए जो है ना वो बिल्कुल सही हो जाएगा। देख रहे हैं आप लोग क्वेश्चन कितना आसानी से कितना जल्दी जल्दी बन रहा है। ओके, तो 95 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। और आप लोगों को सौ में से सौ तो बनाना नहीं होता है, जो आप लोग टेंशन लीजिएगा, सौ में से कोई भी पचास बनाना होता है तो सौ में से कोई सत्तर अस्सी सत्तर तो क्वेश्चन आराम से बन सकता है। ओके, अब बनाना तो पचास ही है, तो क्यों ज़्यादा दिमाग लगा, कोई इजी इजी पचास खोजना है और बना लेना है। नाइन्टी सिक्स क्या है, two non parallel plane always intersect. तो आप लोगों का इसका क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नाइन्टी सिक्स का इन अ लाइन। ओके, चलिए देखिए नेक्स्ट क्या, देखिए नाइन्टी सेवन पूछा जा रहा है आप लोगों से shortest distance between the line. तो आप लोगों को शॉर्टेस्ट डिस्टेंस में ऑनर्स वाले को सिखाई थी निकालना, आप लोगों को तो बस मॉडल पेपर ही सॉल्व करवाए थे। तो देखिए आप लोग कैसे निकालते हैं शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, वो हटाइए, आप लोग को सिखा अभी सिखाने का वक्त नहीं है, आप लोगों का आंसर बताती हूँ। इसका correct answer one by root six आएगा। करना कुछ नहीं, इसका फॉर्मूला होता है R two minus R one dot U cross V divided by U cross V का मैग्नीट्यूड। बस आप लोग को इसी से सॉल्व कर लेना है। चलिए देखिए 98 नंबर क्वेश्चन क्या है, angle between line and plane. तो देखिए आप लोग अगर एंगल बिटवीन टू लाइन निकालते हैं तो आप लोग कॉस थीटा का सहारा लेते हैं। अगर आप लोग एंगल बिटवीन लाइन और मतलब कि टू लाइन निकालते हैं तो कॉस थीटा, टू प्लेन निकालते हैं तो कॉस थीटा, अगर लाइन और प्लेन आ जाता है तो आप लोग का साइन थीटा आ जाता है। तो 98 का आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी जो है ना वो करेक्ट आएगा, आप लोग इसको सॉल्व करके देख सकते हैं। 99 आप लोग को इमेज निकालना है, तो अगर आप लोग 99 को सॉल्व करते हैं तो आप लोग का इसका करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी। आप लोग सॉल्व कर भी सकते हैं, मैं पहले भी एक इमेज निकालने का फॉर्मूला बता चुकी हूँ, उसे सॉल्व करके देख लीजिएगा। ओके, चलिए हंड्रेड नंबर क्वेश्चन क्या है, the direction cosine of the straight line y equal to z equal to zero. अगर वाई जेड जीरो है तो आप लोग का डायरेक्शन कोसाइन इसका क्या हो जाएगा वन जीरो जीरो, मतलब आप लोगों का क्वेश्चन नंबर हंड्रेड का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। इस तरीके से मैं आप लोग को एक से लेकर सौ तक के सभी क्वेश्चन बता दी। मैं आप लोगों को बस कितना लगभग सौ में से शायद पाँच या छः क्वेश्चन आप लोगों को नहीं बताई हूँ, तो आप लोग कहीं और से पूछ पूछ के अपना कन्फर्म कर लीजिएगा। ओके, तो आप लोगों को पूरा मॉडल मतलब कि question paper का सोल्यूशन आप लोगों को कैसा लगा मुझे comment सेक्शन में जरूर बताइएगा और अपने सभी फ्रेंड्स के पास वीडियो को शेयर करते रहिएगा। मैं बहुत ही फास्ट बोल रही हूँ क्योंकि मुझे कम से कम टाइम में सभी के सभी क्वेश्चन का आंसर बताना था। तो चलिए बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you.